तो वैसे यहाँ पर यह रहा दोस्तों मेरे पास OnePlus 10R smartphone और यहाँ पर ये रहा 50 मेगापिक्सल्स का ट्रिपल रियर कैमरा। आपको मैं इसी स्मार्टफोन की इसी वीडियो में कुछ कैमरा के सेटिंग्स बताऊंगा दोस्तों, बेहतरीन सेटिंग्स बताऊंगा बेहतरीन शॉट्स के लिए। तो आप है ना इस वीडियो को एंड तक देखना, बहुत ही मज़ा तो इस वीडियो में आने वाला है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। तो चलिए यहाँ पर हम कैमरा ऐप ओपन करते हैं, एक एक फीचर आपको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा, ये फीचर क्या काम करता है और ये फीचर क्या काम करता है बोलकर। तो चलिए यहाँ पर कैमरा ऐप ओपन करते ही हमको यहाँ पर मिलता है सबसे पहले नाइट मोड। इस नाइट मोड में आप आकर फोटोज ले सकते हैं। रात में रात में फोटोज क्लिक करना है तो आपको आना होगा इस नाइट मोड में। आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो मैक्सिमम जूम कर सकते हैं, आप नाइट मोड में टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर मिलता है वाइड एंगल भी। ये वाइड एंगल क्या होता है, अल्ट्रा वाइड मिलता है। ये अल्ट्रा वाइड का मतलब क्या होता है आपको मैं बताऊंगा। अभी एग्जाम्पल चार लोग खड़े हैं, फोटो ले रहे हैं चार लोग और ये कैमरामैन खड़ा है, तो जगह कम है, जगह कम होने की वजह से है ना फोटो में चार लोग नहीं दिख पा रहे, पीछे हटने के लिए जगह नहीं, तो उस वक्त क्या करेंगे हम यहाँ पर अल्ट्रा वाइड पर क्लिक करेंगे तो चार लोग नहीं पांच लोग भी दिखेंगे कैमरा में इस अल्ट्रा वाइड की मदद से। इसके अलावा आप यहाँ पर इस पर क्लिक करके यहाँ पर आपको कुछ फिल्टर्स मिलते हैं, जो फिल्टर आपको अच्छा लगे वो फिल्टर लगाकर आप यहाँ पर नाइट मोड में फोटोज ले सकते हैं दोस्तों। उसके अलावा यहाँ पर आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर जो फोटो आप क्लिक करें वो फोटो का साइज़ कैसे आना चाहिए वो फोटो का साइज़ यहाँ से आप सेलेक्ट करके रख सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर आप टाइमर रख सकते हैं तीन सेकंड्स और दस सेकंड्स का। यहाँ पर आप तीन सेकंड्स करेंगे तो फोटो क्लिक करते वक्त इस तरह से तीन सेकंड्स का टाइम आएगा। तीन सेकंड्स के बाद में ऑटोमेटिक फोटो क्लिक हो जाता है। आप ग्रुप के साथ फोटो ले रहे हैं तो ये तब भी काम आएगा, नहीं तो आप अकेले हैं फोटो लेना चाहते हैं तो उस वक्त भी ये काम आता है। तो चलिए वापस से आते हैं नेक्स्ट यहाँ पर वीडियो मोड। आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना है इस फोन में तो आपको आना होगा इस वीडियो मोड में। आप यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त जूम कर सकते हैं, मैक्सिमम टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं। और इसके अलावा कमाल की बात यह है कि आपके यहाँ पर इसमें अल्ट्रा वाइड भी मिलता है वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ से ये है दोस्तों रीटच, मतलब अपने फेस को ब्यूटी कर सकते हैं। आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त आपका फेस खूबसूरत दिखना चाहिए तो यहाँ से इसको कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप फिल्टर्स पर क्लिक करके यहाँ से जो फिल्टर आपको अच्छा लगे वो फिल्टर आप लगा सकते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त भी। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त आपका जो बैकग्राउंड है ना वो ब्लर होना चाहिए तो यहाँ से कम कर सकते हैं। आप मैक्सिमम यहाँ पर आप कर सकते हैं एफ सिक्सटीन अपर्चर तक। आप मैक्सिमम करेंगे अपर्चर को मतलब ज़्यादा करेंगे तो बैकग्राउंड ब्लर है ना कम होगा, और आप यहाँ पर अपर्चर कम करेंगे मिनिमम आप कर सकते हैं F zero point nine five aperture तक कर सकते हैं। आप कम करेंगे अपर्चर को तो बैकग्राउंड ब्लर ज़्यादा होता है। आप अपने हिसाब से आपको जो अच्छा लगे आप यहाँ पर अभी रख सकते हैं। इसके अलावा आते हैं अभी इस पर आप थ्री डॉट पर क्लिक करके thirty F P S select कर सकते हैं। और आपने थाउजेंड एटी पी सेलेक्ट किया है, यहाँ पर थाउजेंड एटी पी आपने सेलेक्ट किया तो सिक्सटी एफ पी एस पर आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और फोर के है यहाँ पर और थाउजेंड एटी पी है, सेवन ट्वेंटी पी है, यहाँ से आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप ए आई को भी ऑन कर सकते हैं बेहतरीन वीडियो के लिए। और फ्लैश लाइट के फीचर पर हम क्लिक करेंगे तो अभी फिलहाल तो बैटरी लो है, एक बार हम क्लिक करेंगे तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है, वापस से क्लिक करेंगे तो फ्लैश लाइट ऑफ हो जाता है। तो ये रहा वीडियो मोड। नेक्स्ट आते हैं हम फोटो मोड में। आपको फोटो क्लिक करना हो तो आना होगा इस फोटो मोड में। ये नॉर्मल मोड है दोस्तों। आप यहाँ पर जूम करना चाहे इस फोटो मोड में तो आप कर सकते हैं, मैक्सिमम आप यहाँ पर कर सकते हैं दोस्तों। चलिए ट्वेंटी एक्स तक जूम कर सकते हैं। कमाल की बात यह है आप इसमें अल्ट्रा वाइड भी ले सकते हैं, अल्ट्रा वाइड ये शॉर्ट्स ले सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर फिल्टर्स है, जो फिल्टर आपको अच्छा लगे वो फिल्टर लगा कर आप यहाँ पर फोटोज़ ले सकते हैं नॉर्मल मोड में। और आप यहाँ पर रीटच पर क्लिक करके अपने फेस को ब्यूटी भी कर सकते हैं। ज़्यादा खूबसूरत दिखना चाहिए आपका फेस तो ज़्यादा कर सकते हैं और कम दिखना चाहिए तो कम कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए इसके अलावा आपको यहाँ पर मिलता है थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर टाइमर रख सकते हैं और यहाँ पर जो फोटो क्लिक कर रहे हैं उसका साइज रख सकते हैं, ये भी अच्छी बात है। और इसके अलावा यहाँ पर एआई को ऑन कर सकते हैं, एचडीआर को ऑन कर सकते हैं, ऑफ है तो बेहतरीन शॉट्स के लिए। फ्लैश लाइट की फीचर पर हम क्लिक करके यहाँ पर इस पर सेट करेंगे तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाता है फोटो क्लिक करने से पहले ही। ये ए पर सेलेक्ट करेंगे तो रात में फोटोज क्लिक करेंगे फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इस पर आप सेट करके फोटोज क्लिक करेंगे तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है, रात हो दिन हो। अभी तो बैटरी लो है इसलिए यहाँ पर फ्लैश लाइट ऑन नहीं हो रही है। यहाँ पर भी फिलहाल तो सात परसेंट की बैटरी है। तो चलिए उसके बाद आते हैं यहाँ पर नेक्स्ट हम पोर्ट्रेट मोड में। ये क्या है, जैसे आपने देखा होगा बैकग्राउंड ब्लर होता है, बैकग्राउंड को ब्लर करके आप फोटो लेना चाहते हैं तो आपको आना होगा इस पोर्ट्रेट मोड में। यहाँ से आप बैकग्राउंड को ब्लर करके फोटोज ले सकते हैं। इसके अलावा जो पीछे बैकग्राउंड ब्लर हो इसकी कैपेसिटी को कम ज़्यादा करना चाहिए तो कम कर सकते हैं, मतलब कम होना चाहिए बैकग्राउंड ब्लर तो यहाँ पर ज़्यादा कर लेना, अपर्चर को ब्लर ज़्यादा होना चाहिए तो अपर्चर को कम कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर फिल्टर्स जो अच्छे लगे आप लगा सकते हैं यहाँ पर इस पोर्ट्रेट मोड में भी। और इसके अलावा आप यहाँ पर रीटच पर क्लिक करके अपने फेस को ब्यूटी भी कर सकते हैं पोर्ट्रेट मोड में भी फोटोज़ लेते वक्त में। इसके अलावा यहाँ पर आप तीन सेकंड्स और दस सेकंड्स का टाइमर लगा सकते हैं। और उसके बाद आते हैं यहाँ पर नेक्स्ट फिफ्टी एम बोलकर एक मोड आपको दिखता होगा। इस मोड में आकर आप 50 मेगापिक्सल का जो लेंस है उस लेंस से फोटोस ले सकते हैं। जूम आप यहाँ पर इसमें नहीं कर सकते, टाइमर रख सकते हैं और ए आई को ऑन कर सकते हैं, फ्लैश लाइट को यूज़ कर सकते हैं और इतना है। तो चलिए वापस से आते हैं फिर नेक्स्ट मोर में। मोर में आने के बाद आपके यहाँ पर मिलता है दोस्तों प्रो। प्रो क्या है आपको मैं बताऊंगा। जैसे आपने देखा होगा डीएसएलआर कैमरा के सेटिंग्स होते हैं ना, वो सारे सेटिंग्स आप इस प्रो मोड में करके फोटोज ले सकते हैं। यहाँ पर आईएसओ है, शटर स्पीड है और यहाँ पर ईवी है। यहाँ पर ये देख लीजिए आईएसओ को आप यहाँ पर लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से हो और शटर स्पीड को भी आप रख सकते हैं। और यहाँ पर देख लीजिए तो रिसेट भी कर सकते हैं सारे सेटिंग्स को, ईवी अपनी लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से रख सकते हैं इसको। आप ऐसी जगह पर वहाँ पर लाइटिंग बहुत ज़्यादा है तो आप इसको कम कर सकते हैं, अच्छे से वो एडजस्ट हो जाता है। और आप ऐसी जगह पर वहाँ पर लाइटिंग बहुत कम है, अंधेरा है, तो आप इसको ज़्यादा कर सकते हैं, वो अच्छे से एडजस्ट हो जाता है दोस्तों। और यहाँ पर वाइट बैलेंस भी आपके यहाँ पर मिलता है। तो ये सारे सेटिंग्स आप यहाँ पर कर सकते हैं। फ्लैश का फीचर है और यहाँ पर वाइट बैलेंस मतलब ये देख लीजिए, अल्ट्रा वाइड भी ले सकते हैं आप यहाँ पर। ये सारे सेटिंग्स आप यहाँ पर कर लेना प्रो मोड में डीएसएलआर कैमरा के। वापस से मोड में आने के बाद आपके यहाँ पर मिलता है पियानो। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। ये इस पियानो का पूरा नाम है पैनोरमा। ये क्या है, जैसे आपको बहुत बड़ा प्लेस है ना, वो बहुत बड़ा प्लेस को आप एक ही फोटो में लेना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, इस पियानो में आना है। आकर इस तरह से क्लिक करके धीरे धीरे आपको पूरा प्लेस बताना है। क्या होगा दोस्तों, ऑटोमेटिक है ना पूरा प्लेस है ना, ऑटोमेटिक तो नहीं आएगा, आपको इस तरह से धीरे धीरे बताना होगा तो पूरा प्लेस है ना एक ही फोटो में आ जाता है इस पियानो की मदद से। वापस से मोर में आने के बाद आपके यहाँ पर मिलता है नेक्स्ट माइक्रो। ये क्या है आपको मैं बताऊँगा। जैसे आप नॉर्मल मोड में रहकर कोई भी चीज़ के सामने लेकर जाएंगे कैमरा को तो वो ब्लर दिखेगा, डिटेल्स में नहीं दिखेगा। आपको कोई भी चीज़ को डिटेल्स में देखना देखना है कैमरा एकदम सामने लेकर जाकर, तो आपको आना होगा इस मैक्रो में। इस मैक्रो में आप आकर कोई भी चीज़ को डिटेल्स में देख सकते हैं और फ्लैश के फीचर को यूज़ कर सकते हैं, टाइमर को यूज़ कर सकते हैं, फिल्टर्स को यूज़ कर सकते हैं इस माइक्रो मोड में भी। वापस से मोड में आने के बाद आपके यहाँ पर मिलता है भी मूवी। ये क्या है, जैसे डीएसएलआर कैमरा में सेटिंग्स होते हैं ना, वो सारे सेटिंग्स करके आप वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। मैंने आपको प्रो मोड बताया था, उसमें बस आप फोटोज ले सकते थे, लेकिन वही सारे सेटिंग्स करके आप यहाँ पर इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। अच्छी बात है। वापस से मोड में आने के बाद आप यहाँ पर स्लो मो की वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पर सेवन ट्वेंटी पी रख सकते हैं, थाउजेंड एटी पी रख सकते हैं और चलिए फ्लैश के फीचर को यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आप मैक्सिमम थ्री एक्स तक जूम कर सकते हैं। एक्स्ट्रा ऐप लेने की जरूरत नहीं, एडिटिंग करने की जरूरत नहीं स्लो मोशन के लिए। तो चलिए यहाँ पर और नेक्स्ट है, यहाँ पर डुअल व्यू वीडियो, मतलब फ्रंट और रियर कैमरा दोनों कैमरा से एक साथ आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और आते हैं यहाँ पर हम खास फीचर की बात करने के लिए फोटो मोड में थ्री डॉट पर क्लिक करके हम सेटिंग में आते हैं। आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है वाटरमार्क। इस सेटिंग में हम आकर इसको ऑन करेंगे। यहाँ पर ऐड वाटरमार्क टू फोटोज़ के लिए आना चाहिए, वीडियोस के लिए आना चाहिए, या फोटोज़ और वीडियोस दोनों के लिए आना चाहिए, आप यहाँ पर रख सकते हैं। फोटोज़ के लिए मैंने सेलेक्ट किया है तो जो भी फोटोज़ हम इस फोन में लेंगे तो वाटरमार्क आएगा, जैसे shoot on OnePlus triple camera बोलकर इस तरह से आएगा। तो चलिए इसके अलावा आप अपने खुद का नाम रखना चाहते हैं यहाँ पर इस पर आप क्लिक करके यहाँ पर जो भी नाम आप यहाँ पर लिख कर डालेंगे तो जो भी फोटोज़ आप इस फोन में लेंगे तो वो नाम आपका बताएगा दोस्तों फोटो के कॉर्नर में इस साइड में। तो चलिए उसके बाद यहाँ पर है शूट ऑन OnePlus, ये आना चाहिए नहीं तो इसको भी आप आना चाहिए तो ऑन कर सकते हैं, नहीं तो बंद कर सकते हैं। और आप यहाँ पर इस पर अपना नाम तो डाल कर रखा है, तो यहाँ पर बाय मैंने तो नबील डाला है मेरा नाम, तो यहाँ पर बाय नबील बोलकर इस तरह से इतना ही बताएगा वाटरमार्क जो फ़ोन जो इस फ़ोन में आप फोटो लेंगे तो। तो चलिए इसके बाद यहाँ पर लोकेशन को ऑन ऑफ कर सकते हैं और यहाँ पर डेट एंड टाइम को भी ऑन कर सकते हैं। आप इसको ऑन करेंगे तो किस डेट पर और किस टाइम पर आपने फोटो क्लिक किया है वो भी इस साइड में बताएगा फोटो के कॉर्नर में। एक स्टेप बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है ग्रिड एंड गाइड्स, आपको इस सेटिंग में आकर ग्रिड कर लेना है। जैसे आप कैमरा ऐप ओपन करेंगे तो आपको हैशटैग की तरह लेंस दिखेंगे कैमरा ऐप ओपन करने के बाद में। उन लेंस को देखकर आप पता कर सकते हैं अपने फ़ोन को कितना सीधा पकड़ा है बोलकर। वापस से इसी सेटिंग में आने के बाद आप फोटो लेते हैं तो साउंड आना चाहिए, तो यहाँ पर शूटर सेट साउंड को ऑन कर सकते हैं। शूटर साउंड को नहीं आना चाहिए साउंड फोटो क्लिक करते वक्त में, तो इसको ऑफ कर सकते हैं यहाँ। और उसके बाद यहाँ पर है फ्लिप सेल्फी, ये ऑन करेंगे तो इस एंगल से आप सेल्फी लेंगे तो फ्लिप होकर इस एंगल से आपने लिया बोलकर ऐसे बताएगा। मैं तो इसको ऑफ करना चाहता हूँ फ्लिप सेल्फी को, अगर आप ऑन करना चाहे तो इसको ऑन करके यूज़ कर सकते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पर शूटिंग मेथड्स, आपको इस सेटिंग में आना है, टैप टू कैप्चर, इसको ऑन करेंगे तो आप कैमरा ऐप ओपन करके कहीं भी स्क्रीन पर टच करेंगे तो फोटो क्लिक हो जाता है। इसको ऑन करेंगे तो आप फ्रंट कैमरा ओपन करके हाथ बताएंगे ना तो फोटो क्लिक हो जाता है। बैक आने के बाद यहाँ पर कुछ खास सेटिंग तो नहीं है, यहाँ पर इस सेटिंग को भी ऑन कर लेना है, इसको भी ऑन कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर है वॉल्यूम बटन एक्शन, इस सेटिंग में आकर आप कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे तो वॉल्यूम पर आपने सेट करके रखा है तो वॉल्यूम ज़्यादा होगा, और यहाँ पर शूटर पर आपने सेट करके रखा है तो फोटो क्लिक होगा, जूम पर आपने सेट करके रखा है तो जूम होगा दोस्तों। और उसके बाद यहाँ पर दोस्तों क्विक लॉन्च, आप इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखें फ़ोन को तो इस वॉल्यूम माइनस बटन पर हम डबल क्लिक करेंगे तो कैमरा ऐप ओपन हो जाता है कुछ इस तरह से। वापस से आते हैं दोस्तों और सेटिंग में आने के बाद एकदम लास्ट में आपको आने के बाद यहाँ पर दिखता होगा रिस्टोर डिफॉल्ट, इस पर आप क्लिक करेंगे। और एक और बात दोस्तों, ये सारे सेटिंग्स तो अभी हो गए इसी OnePlus 10R smartphone के कैमरा के सेटिंग्स हो गए। आपने कुछ गड़बड़ कर दिया है, फेल कर दिया है सेटिंग्स, तो आपको क्या करना है, रिस्टोर डिफॉल्ट्स पर क्लिक करके एक और बार रिस्टोर डिफॉल्ट्स पर क्लिक कर देना है। तो जैसे नया फोन लेने के बाद में जैसी सेटिंग्स थी सारे सेटिंग्स उसी तरह हो जाएंगे दोस्तों। तो ये था वीडियो, आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। और आप इसी स्मार्टफोन के top 60 plus tips and tricks hidden features वाला वीडियो देखना चाहते हैं, 60 से ज़्यादा ट्रिक्स कमाल के बताई हूँ अपने स्मार्टफोन को बहुत ही इंटरेस्टिंग औसम तरीके से यूज़ करने के लिए। और उसी वीडियो में यहाँ पर जो पंचल में लाइटिंग है जो येलो कलर में आपको दिख रही है वो कैसे सेट करें वो भी मैंने बताया है। उस वीडियो को देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल रही है और यहाँ पर क्लिक कर लीजिए, यहाँ पर भी आपको वीडियो दिख रहा होगा।